नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अमित यादव आपके अपने चैनल घर पर पाठशाला दोस्तों स्वागत करता हूँ। दोस्तों ITBP tradesman जो भर्ती 2017 के अंदर आई थी आपकी, उसके अंदर बहुत से युवाओं का सपना था कि अब की बार हमारा जो सपना है भर्ती में शामिल होने का, आईटीबीपी की वर्दी पहनने का, वो सपना पूरा हो जाएगा। लेकिन फिर क्या हुआ, बीच में कोरोना आ गया, मार्च में के अंदर आपका दो बार एग्ज़ाम की डेट आई, लेकिन फिर कैंसिल हो गया एग्ज़ाम कोरोना का। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हमारा जो जनवरी के अंदर 10 जनवरी के अंदर एग्ज़ाम की डेट आई, फिर आज जगी कि बहुत दिनों के बाद में एग्ज़ाम की डेट आई है। और अब की बार क्या हुआ कि बहुत ही जल्दी काम होगा और भर्ती क्या पता मार्च लग गया अप्रैल लग हमें ज्वाइनिंग मिल जाए। लेकिन इस भर्ती के अंदर भी फिर फर्जीवाड़ा हुआ, बहुत से पेपर आउट हुए, यूट्यूब पे भी पेपर आउट हुआ है और बहुत सी कमियाँ हमें देखने को इस एग्ज़ाम के अंदर मिली। तो जिन कैंडिडेट के इसके अंदर अच्छे नंबर थे, जिन्होंने काफ़ी मेहनत की है, काफ़ी लंबे समय से इंतज़ार कर कर रहे थे कि कब तक एग्ज़ाम होगा, तो वे तो केवल तैयारी कर रहे थे इस एग्ज़ाम के लिए, तो उनका पेपर अच्छा हुआ। लेकिन जिनकी तैयारी अच्छी नहीं थी या जिनको पेपर के पैटर्न के बारे में नहीं पता था किस प्रकार का पेपर आएगा, तो उनके लिए अच्छी खबर ये हुई कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गया आपका और दोबारा क्या पता कब एग्ज़ाम हो। तो दूसरी बात ये आती कि आपके दिमाग में कि क्या तो भर्ती कैंसिल नहीं होगी ये, अगर कैंसिल हो जाती है तो भर्ती फिर तो कुछ भी नहीं बचता हमारे पास में, क्योंकि बहुत से युवाओं की लास्ट भर्ती है जिनकी एज होने वाली है। तो कैंसिल भर्ती आपकी नहीं होगी, आपका मार्च तक इसका 100 परसेंट आपका जो है एग्ज़ाम इसके अंदर हो जाएगा। लेकिन बहुत से कैंडिडेट के मेरे पास भी कमेंट आ रहे थे जिनके कैंडिडेट के अच्छे नंबर थे, पैंतालीस से ऊपर नंबर थे, तो उनके मन में बहुत ही अच्छी आस जगी थी कि अब की बार अच्छे नंबर आ गए हैं, सिलेक्शन हो जाएगा। लेकिन जैसे ही पेपर उनका जो ये रद्द हुआ है, उनकी आस टूट गई है। बहुत से कैंडिडेट के कमेंट भी आ रहे थे, सर अब हम क्या करें, मेरी तो लास्ट भर्ती है। तो डीमोटिवेट हो रहे हैं, यानी कि वो डीमोटिवेट हो रहे हैं, बता रहे हैं कि मेरे फादर, मेरे पापा की इच्छा थी कि मैं भी आर्मी या पैरामिलिट्री में जाऊं, लेकिन अब मैं क्या करूं। कई कैंडिडेट बोल रहे कि मैं जान दे दूं, लेकिन ऐसा कुछ भी ना करें, भर्ती आपकी कैंसिल नहीं हुई है। अब आपको पता चल गया कि आपको प्रिपरेशन कहाँ से करनी है, कौन सा आपका वीक पॉइंट है, यानी कि किस प्रकार के क्वेश्चन आईटीबीपी से पूछे जा रहे हैं। अब तो आपको दुगनी मेहनत के साथ में देना होगा। जब तक आप अपने मन में हार मान लेते हैं तो अब आप कितने ही परसेंट के ऊपर आपकी मेरिट लग जाए तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। चाहे आप तीस परसेंट, तीस नंबर के ऊपर आप अगर आपकी लिस्ट लग जाती है तो भी अगर आप मन से हारे हुए हैं तो फिर आपका जो सिलेक्शन नहीं होगा। लेकिन अगर आपके मन में जीत है कि मुझे तो लगना है इस भर्ती में, चाहे पचास में से पचास नंबर पर मेरिट लगे, तब आपका जो आत्मविश्वास है, कॉन्फिडेंस है, वो आपको उस भर्ती के अंदर जो रिजल्ट आएगा तब आप देखने को मिलेगा। यानी कि जिस तैयारी से, जिस इच्छा शक्ति से आप जिस चीज़ को पाने के लिए जितनी आप मेहनत करते हैं ना, उतनी ही जल्दी आपको सफलता मिलेगी, चाहे वो सफलता थोड़ी ही लेट मिले। यानी कि कोई भी कैंडिडेट डीमोटिवेट मत हो, किसी की लास्ट भर्ती तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। भर्ती, ये भर्ती नहीं मिली, इस जॉब नहीं मिली आपको तो और बहुत सी वैकेंसी निकलती हैं। जब तक आप मन में हार मान लेते हैं तब आपको कुछ भी नहीं बचता। यानी कि मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो डीमोटिवेट मत होइए, अच्छे से तैयारी कीजिए, पेपर ज़रूर होगा दोस्तों। बहुत से कैंडिडेट बोल रहे हैं कि सर फरवरी में हो जाएगा क्या, तो फरवरी इतनी जल्दी एग्ज़ाम नहीं होता मेरे भाई। क्या ये एजेंसी लेगी अब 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 आपका एग्ज़ाम, तो इसके बारे में कुछ भी कंफर्म नहीं है, क्योंकि इन्होंने एक एजेंसी को हायर किया था जिसको एग्ज़ाम आपका करवाएगी, लेकिन अब पेपर आउट हो गया है तो अब उसका कुछ भी नहीं पता कि अब ये, ये एजेंसी करवाएगी या फिर दोबारा से आपका टेंडर निकाला जाएगा, दूसरी एजेंसी आपका पेपर करवाएगी। जनवरी के एंड तक ये सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आपका पेपर किस महीने तक हो सकता है। तो मेरे हिसाब से, क्योंकि उनको भी तो मैन की जो स्ट्रेंथ है, उनके भी तो कैंडिडेट चाहिए, उनकी तो वैकेंसी जो लगातार हैं वो खाली हो रही हैं। एक सबसे अच्छी बात ये है कि जितना जल्दी, जितना लेट ये पेपर होना, उतनी ही जल्दी आपकी वैकेंसी जो है बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है। मैंने वीडियो के माध्यम से आपको पहले भी बताया था कि वैकेंसी आपकी 303 से लेके 600 प्लस हो गई है। तो बहुत से कैंडिडेट ये भी बोल रहे थे सर जो नोटिफिकेशन इंक्रीज वाला है वो हमारे पास में भेजिए, तो ऐसा कुछ भी इंक्रीज का नोटिस वेबसाइट के ऊपर ना तो आईटीबीपी पहले डालता है ना कभी डालेगा। वैकेंसी ऑटोमेटिकली इंक्रीज होती हैं और जब मेडिकल के लिए आपको बुलाया जाता है तब उसमें वो देखा जाता है कि कितने कैंडिडेट को मेडिकल के लिए बुलाया गया है। तो वैकेंसी मैंने आपको पहले ही बताया था कि 600 प्लस वैकेंसी हो गई है। जितना लेट ये भर्ती खींचेगी उतनी ही वैकेंसी आपकी इंक्रीज होंगी। तो आईटीबीपी के लिए भी, किसी बोर्ड के लिए या किसी कोई भी संस्था होती है उसके लिए भी दुख की बात होती है कि हमारा पेपर कैंसिल हो गया है, उसकी भी तो कितनी वो होती है, कितना नाम खराब होता है कि आईटीबीपी का पेपर हुआ ट्रेडमैन का और वो दोबारा से कैंसिल उसको लेना पड़ा, कितना खर्चा लगता है, कितना आपको पता है कि पेपर कहाँ कहाँ पे सेंटर बनी है, पेपर आता है फिर पेपरों को सेंटर तक पहुँचा जाता है, उनकी फिर ड्यूटी लगती है, डीसी मजिस्ट्रेट की भी ड्यूटी लगती है, एसपी एसपी सभी के जो जिला आयुक्त होते हैं उनकी भी ड्यूटी इसके अंदर लगती है। तो बहुत सारा इसके अंदर वो रहता है, इतनी आसानी से पेपर नहीं होता। तो मार्च तक आपका 100 परसेंट पेपर हो जाएगा। डीमोटिवेट मत तो ये अपने अंदर जोश भरिए, ये मत सोचिए कि अब की बार तो मेरे अच्छे नंबर आ रहे थे लेकिन अगली बार क्या होगा, आएँगे या नहीं आएंगे। अगर आपके अंदर काबिलियत है तो ज़रूर आएंगे, चाहे आप कितने भी पेपर ले लीजिए, पैटर्न तो वही रहता है। ये तो है नहीं कि आपका टेंथ बेस का पेपर आपके ट्वेल्थ बेस बेस के आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेवल तो एग्ज़ाम का वही रहेगा। अगर आपकी अच्छी तैयारी है, आपने अच्छी मेहनत से अपने अंक प्राप्त किए हैं तो दोबारा से भी अंक प्राप्त कर लेंगे। लेकिन सबसे बड़ी दुख की बात उनके लिए है जिन्होंने पेपर आउट करवाया या किसी जैक से या किसी लाइजन से उन्होंने अंक प्राप्त किए हैं, पचास में से पचास प्राप्त किए उन्होंने उनचास। अब उनको ये डर है कि क्या पता दूसरी बार जब पेपर हो तब हमारा पेपर आउट हो या ना हो, क्या पता तब हमारे इतने नंबर आए या ना आए। तो उनके लिए दुख की घड़ी है, लेकिन जिन्होंने अपनी मेहनत से अंक प्राप्त किए हैं, चालीस प्राप्त किए हैं, बयालीस प्राप्त किए हैं, पैंतालीस प्राप्त किए हैं, तो वे तो इससे ज़्यादा भी अंक प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि आपके पास अब तो टाइम बहुत और है आपके पास में। और मैं फिर बताता हूँ, जिस कैंडिडेट को एग्ज़ाम की तैयारी करनी है, ग्रुप बनाया है, बैच बना रखा है ITBP tradesman भर्ती का, जिसके अंदर आपको प्रैक्टिस सेट दिए जाएंगे, वीकली प्रैक्टिस सेट करवाया जाएगा, आपको मैथ के क्वेश्चन करवाए जाएंगे जो एग्ज़ाम में ही आते हैं, एग्ज़ाम के बारे में जो पूछा जाता है वही आपका सिलेबस पूरा करवाया जाएगा, ना कि बेफालतू का कोई भी इसके अंदर मैटर करवाया जाएगा। जब आपकी EXAM DATE आती है तो हर रोज़ आपको प्रैक्टिस सेट दिए जाएंगे, ऑनलाइन क्लास लगेगी, व्हाट्सअप ग्रुप आपके अंदर प्रैक्टिस सेट आपको व्हाट्सअप के माध्यम से आपके पास में पहुंचाया जाएगा, वीकली आपका प्रैक्टिस सेट लिया जाएगा, फिर वो जो सेट है वो आपको बोर्ड के ऊपर पूरा का पूरा सोल्व करवाया जाएगा और आपका पता चला कितने नंबर आपके बन रहे हैं। फीस जो उसकी है वो आपसे ली जाएगी, फ्री बैच है नहीं, फीस ली जाएगी आपसे, फीस इतनी ज़्यादा है नहीं कि कोई भी कैंडिडेट पे ना कर सके। तो जिस भी कैंडिडेट को जुड़ना है, इस वीडियो के थंबनेल में मेरा मोबाइल नंबर आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे क्या कर सकते हैं, मेरे पास में व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे मैसेज कर सक करके उस ग्रुप के बारे में पूछ सकते हो। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा। कोई भी नई अपडेट आती है पेपर से रिलेटेड मैं फिर बता देता हूँ। जब ये पेपर 10 जनवरी का था, सबसे पहले यूट्यूब पर मैंने ही बताया था कि 10 जनवरी का आपको पेपर, जबकि वेबसाइट के ऊपर आया नहीं था एक दिन पहले ही। और जो बाकी यूट्यूब वाले बोले थे, कोई बोल रहा था कि जनवरी के एंड में होगा, कोई फरवरी में होगा, तो ऐसा ही है। लेकिन जब भी मेरे पास कोई अपडेट आती है, सबसे पहले मैं कोशिश करता हूं कि सबसे पहले यूट्यूब पर मैं आपके सेकंड पेपर की डेट आपको कंफर्म बताऊं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत और जय हरियाणा दोस्तों, सभी को जय।